हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं आइकन देकन दोनी हमारे घाइकन प Anda बश्सक्राइब और दुष करें दाथे이라 जुष करें लृख्षार्ण जाजन देसलों दून से नाम झाल झाल करेंदान करें उको व्याजन करें दुड आहले करें अझान दुड जाल एकन दुडिवेत ग्याम हुई अख जछाओ ता एंऑ हुई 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 था खी लाओ हुई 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 अजस अखो अख अबाख 24 बाप रहे 125 केजी कर सेंट मार रहे है द्रया सर 25 आजी अपना रेकॉर्ड थोड़के ही रहेंगे 26 27 28 29 30 कि अधिए आज प्रूव कर दिया कि रेकॉर्ड बेक करना अधिले को बड़ी बात नहीं है तो जानते हैं कि मुझे एडी ओफिसर बनना है एडी ओफिसर होने के लिए प्रिजिके लिए फिटा होना जरूरी महीं है कि दिमार्ग से भी तेज होना बहुत सुरूरी है समझे है अई नो सर एकिन क्रिमिनल्स को पकड़ने के भागदौर करना ही जरूरी है ना सर और सर मैंने डिसाड कर लिया कि सर्वे ट्रेनिंग तो आप ही से लूँगा सर यह सर कि तुमने इमानों कि यह चलो ठीक है हमें काम करते हैं हम लोग न है हैं रिस्लिंग कॉंपेटिशिन करते हैं तुम और मैं अगर मुझे तुम्हें हराने में तस सेकेंड से जखा लग गए तो तुम जो कुछ बोलोगिये मैं मानने के लिए तैयार्व मगर अगर तुम हार जो मैं बोलूँगा वो तुमें बानना पड़ेगा स्टाइब तेन नाइए एक सेवन सिक फाइए पोज ट्री टू पाइए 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 एक बात तुमानना होगा कि तुमने हिम्मत और ताकत दोनों है हम ठीक है अब जाओगा हम लेकिन सर नो सेकें तक तुरोग के रगाता न आप लिखेंगे सर आपको अश्रा सेकेंड लगेंगे सर सीउट्या सर यह लड़का मानेगा नहीं यह यह वपिसर बन के रहेगा लगता है आपको यह बढ़े आपको यह बढ़े सर, यह किसी गैन्का गम लगता है या फिर टेररिस्ट का यहां क्रिकेड नहीं उन में इस तरह के केस के बारे में पहले तो अभी नहीं सुना था हाँ यह पर यह बढ़ ग्राउंड के बीचों बीच पहुचा कैसे है इस ग्राउंड का एक एक इंच अच्छी तरह से चेक करना पड़ेगा ग्राउंड पर ब्लास्ट करेंगा क्यों और वो पी सिर्फ एक आदमी को मारने के लिए वही तो आप लोग तर मैं रंजीत ब्लासस का कोच यह सुमित हमारा पेसबॉलर केशाव ओपनिंग बैट्पन और यह सुरेश और यह यह लीना है अमर की गल्फिन यहाँ कोई प्रैक्टिस माच चल रही थी या वो बासर यह डुमस्तिक रिकर्ट लीप शुरू होने वाली है तो उसी के लिए तीम आपस मही मैच केल रही थी आपस मही सेलेक्शन केली फिर अचानक यह हो गया एकदम से बास्टू असर एक भयाने से सपना लग रही है इतना बड़ा आथसा हुआ यहाँ बे किसी ने कुछ तो देखा होगा ना यह सर सर मैं फेल्ड पर ही था बिल्कुल अमर के सामने और जैसे इस उमित ने बोल डाली कुमारा कहने को मतलब है के बॉल में बाउम था जी सर लगता तो ऐसा ही है ओ इंपैक्ट बाउम जिसे हिट करने से या प्रेशर डालने से फट जाता है पर यह बॉल कहां से आई मैना मतला वे मैनुफेक्ट्रिंग कंपनी सर दीन दीन कंपनी का क्रिकट गेर यूस करते हैं तो इसिंग रूम में तो सारे प्लेस आसानी से आ जा सकते हैं जी सारे प्लेस इवन स्टाफ मेंबर्स अलटो तो रेगिलर बॉल को बॉम वाली बॉल से बदलने में किसे कभी आता हो सकता है कोई भी कर लगता है असर ये प्लास्ट होने से पहले एक्जाक्ली क्या वाता जरा डीटेल में बताएंगे सर अमर रेडी था सुमित की बॉल का सामना करने की फर्स बॉल बाउंस है जिसके लिए शायद अमर तयार नहीं था अमर के बैट पर लगी अगर कुछ खास कमाल नहीं कर पाया अमर ने तीसरी बॉल खेलने की कोशिश की मगर कोई रण नहीं क्या हुआ थीन बॉल खाली एक रंट उस्टे बनाया नहीं जा रहा है और बाते तो सिक्सी करता है पहले ही बॉल में सिक्सर मार दूँगा, तेरा दिल नहीं तूट जाएगा तेरा वॉमख करवा रहा था, अब देख जल्वा कमान, कमान, कमान जैसे ही सुमित ने चौती बॉल डाली, बॉल ब्लास्ट होने से तीन बार वो उसी बॉल के साथ गेल, लेकिन कुछ नहीं हो, चौती बार जब उसने शॉट मारा तो अड़ गया जैसे बड़ी अजीब बात है अगर इस बॉल में बॉल में बॉल था तो पहली बार ब्लास्ट क्यों नहीं होगा अग्जैक्ली, क्योंकि जब पहली बार कॉंटेक्ट हुआ, वाल और बात, तभी क्यों नहीं पटा आप लोग सब इसके दोस्ते हैं किसी से कोई दुष्मनी बगारा है नहीं सुर, अमर बहुत अच्छा इंजान था, उसके कोई भी दुष्मन नहीं थे सर, अमर एक स्टार बैट्समन था, सारी कॉलिटीस इसके अंदर बस थोड़ा सशॉट्ट टेमपर था, उससायल था भी पिछले कोई दिनों पहले उसका जगड़ा भी वहात अपने एक साथी के लाड़ी से क्रिश्यव से क्रिश्यव से क्रिश्यव मेरा बैट तो चलता ही नहीं और वैसे भी जब तक तू क्रीश तरह रहाएगा तब तक रंडेट भी तेरी तरह रहाएगा स्लोग मुझे चांस मिलेगा तब ना कुछ कर पाऊंगा चांस? इतने चांस केश्यव और वैसे भी देख यार मुझे के लिए खेलते हैं अपने लिए नहीं और तेरे रन आट हो जाने के बाद टीम तो जीद गई नहीं अईरी वज़े से तो अपर तोजे क्या प्रावजम है देख हमर्व यह मेरे करियर का सवाल तो मैं कोच से तरी शिकायत करूँगा कि तु मेरा करियर बरबाद करने पर तुलागवा है शिकायत करेगा हम? जा कर दे मेरा कुछ नहीं बढ़ने वाला फुल्टा तुझे ही टीम से आउट कर देगा क्योंकि कोच को भी सिर्फ जीद से मतलब है और वैसे भी टीम का बेस्ट प्लेयर हुम है मेरे बगार तुम लग कुछ भी नहीं हो कॉंग्रेट समर आज भी अपनी टीम को जीद दिलादी हर मैच में एक नया रिकॉर्ड ग्रेट थैंक यु वेरी मच वैसे केशव के रन आउट होने पर आपका क्या कहना है वैसे वी ता इंस काना जाता हम अगर वो रन आउट नहीं होता तो हमारे टीम के ल caramel जीतना पॉसिबल नहीं था तो क्या हो गया कि अगर उसका बल्ला नहीं चाल रहे है आउट कर उसने हमारी टीम पर बड़ा हैसान किया है सोब ठोड़ा सा क्रेडिट उसे भी देना चाहिए, राइट? समस्ता के तो अपने अपको? मैं बनाता हूँ तुरे खोट हुगा थो क्या करेगा? क्या बगवास करने सब के सामने तु? किशफ अपनी हद मेरे तु? अभे तु जानता है मेरे को तू नहीं जानता, क्या कर लेगा? क्या कर लेगा केशफ? बेटा, तू बचेगा नहीं आज? केशफ अपने हाद मेरे है? छोड़ो, छोड़ो, छोड़ो मुझे, छोड़ो भाई इसे! सर, उसने मेरी बहुत इंसल्ट की सर, तो मुझे बहुत गुसा आया सर, लेकिन मैंने उसे नहीं मारा सर, सर एक्चुली गल्ती अमर की थी, सर वह सब का मजा पुड़ाने में उसे बड़ा मजा आता था, जो हुट है ये सब सर, ये सब लोग उससे जलते थे, बड़ा करने का तरीका काफी अलग और कॉम्लिकेटेड है, हर किसी के बस की बात नहीं है कि बाल में बाउम रखके किसे को मार दिया जाए, और ऐसे भी अमर को रास्ते से एटाने वालों के लिस काफी लंभी है, हाँ सर, लगता लीना को छोड़ कर सब नफरत करते थे हमर से, ये तो सिकले पोचा देखे, साड़ों के के पाथ, ये तो पता चले कि ये बाल, बाउम कैसे बन गया? बाउम कैसे बटापाना का ये बाउम कैसे बलास्ट हुआ है, अपने आप बलास्ट हुआ है? या किसी इलेक्ट्रोनिक डिवाइस के जरिये ब्लास्ट हुआ है, या कि प्रिगर कैसे हुआ है, यह बता पाना बहुत मुश्किल काम है, अगर दोक्षर अब इन सब चीजों से कुछ तो पता चला होगा आपको, हाँ, एक बहुत इंपोर्टेंट बात पता लेगे ही वास, हो यह कि यह बॉम टे एंटी और अमोलियम नाइट्रेंट के मिक्स्टर से बनाया गया, यह तो बड़ा फतरनाक मामला है, यह सब तो बिल्डिंग अगरा के लाने में चाम आता है ना, हाँ, और बॉस हमें अब शहर के हर उस स्थान पे जाना पड़ेगा, हर उस जगे पे जहां पर इस एक्स्प्लोजिव के जरिये, बिल्डिंग ब्लास्ट के गई है, वहां से सेंपल इकटा करने पड़ेंगे, और फिर इस इस बॉल के बॉम से, इसके एक्स्प्लोजिव से मैच करके देखना पड़ेगा, और इस सब में तो बड़ा टाइम लगने वाला है, त इससे इतना बड़ा दमाका जिससे एक इन्सान के चितडे बड़ए है, मतलब एक्स्प्लोजस की मातरा काफी होगे? यस। दॉढ्ट! यस। वर राइट! स्यं मेरो बॉल के वजन में भी तो फरफ़पडा होगा. सर, सुमित. सर वा सुमित. सर मैंने कुछ नहीं किया है तर आप लोग मुझे क्यों फसा रहे हो अमर के मौत मेरा कोई हाथ नहीं है सर आम इनुसें तुमें बॉलर तुम थे और उसी बॉल से यानी बॉंब से अमर की मौत हुई है इसलिए सबसे पहले शक तुम ही पर जाएगा समझे यह मेरी सर्विस गन है इसका वजन मेरे हाथों को मेरे दिमाग को अच्छी तरह से पता है इसके मैगजीन में से अगर में एक बुलिट भी निकाल दी ना तो इसके वजन में फरक पड़ता है जो मेरे हाथों को और मेरे दिमाग को पता चलता है समझे तुम तो एक फास बॉल नॉर्मल बॉल के अलावा कुछ दूसरा भरा जाया है यह सगी एक्स्प्लोजिव तो उसके वजन में फरक पड़ी गए जो तुम्हारे हाथों को तुम्हारे दिमाग को पता चलना चाहिए किसी को भी पता नहीं चला वजन के बारे में यह कैसे हो सकता है सर कोई फरक था ही नहीं और सर जिसने भी यह किया है बहुत चालाकी के साथ किया है लग चार बार जो तुमने बॉलिंग की कोई कोई फरक मैसोस नहीं वा तुम्हें जी नहीं सर कुछ अलग तरीके जबॉलिंग की थी तुमने नहीं सर कुछ अजीब देखा कुछ सुना किसी यह नहीं बॉल बदली हो, दिलिवरी के भीट हो नहीं सर, कुछ ऐसा नहीं था था, सब कुछ ठीक था, चौथी बॉल पर ही अचानक से ब्लास्ट हुआ जिस ब्रैंड के लिए बॉल पर यूज करते हैं और सर, हमारी बॉल्स हैं क्राफ्ट होती है जिसके उपर की सलाइड दीम की वर्क्शॉप में बनती है वो भी हातों से, मशीन से नहीं सब्सक्राइब करते हैं जिसका नाम कूल माइन स्केंडल में आया था, पर इसके खिलाब को सावित ने वा था, और ये बजग गया इतने संगीन जूर में जिसाज़े का नाम आया सर, वो तो कुछ भी कर सकता है इस विश्वास के पास डेफिनिटली कोई खास वज़ा होगी इस जूर्म को अंजाम देने की अभी जी देख काम करते हैं, तुम और पुर्वी इस विश्वास के पास जाकर अच्छी तरसे पूश्टाच करो, सच उगलवाने की कोशिश करो उससे अद्धया, पंकच को साथ में लेकर जाओ, उस डीन मेनिफेक्च्छिरिंग कमपनी में और पता लगा वो बॉल किस ने बनाया था इसक्यूस में, निस्टर विश्वास आप, अमनुपसी आईडी से एक्चली अमर मडर केस के इंविस्टिकेशन में कुछ ऐसी बज़ाया सामने आई हैं जिससे हमें आपके पास आना पला हैं वो बज़ा वो कारण आप बताई हूं उस इसक्या है ज़रूर बताएंगे कर ले आप बताएंगे कि अमर का जब खून हुआ तब उस वक्त आप काहा थें मुझे पता था कि आप ज़रूर रहेंगे इसलिए मने पूरी तयारी कार रखे थे पुलिस के सियाईटी के काम करने के पैटर्न को मैं एच्छे रह जानता हूं आपको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए इस फाइल में जाहेगी मैं उस वक्त कहा था मेरे कॉल रिकॉर्स मेरे फाइनशल रिकॉर्स युद फाइल इस फाइल रहे स्मार्ट इसके अलावा भी आपको जब भी मेरी ज़रूत पड़े तो बै आज जाओंगा मैं आपको ज़र्वेशन चाहिए Thank you So, can I leave now? Come Blaster's 11th of me, Mubarak Mr. Raman, क्या लगता है Amar की मौत की साज़िष में विश्वास का हाथ हो सकता है विश्वास को प्लास्टर्स 11th से उतना ही प्यार है जितना मुझे In fact इस टीम को उन्हों नहीं बनाया जितना पार्टनर्शिप के दौरान मैं उन्हें पहचान पाया हूं विश्वास कुछ भी कर सकते ये लोग लाउज नहीं पहनते? सर, बारी काम है ना इसलिए दस्तानों के साथ सिलाई करना मुश्किल होता है हमें ये बॉल का एक टुकड़ा मिला है जिस पे किसी के उंगलियों के निशान है आप लोग के उंगलियों के निशान लेंगे और इस उंगलियों के निशान के साथ मैच करके देखेंगे जिस किसी का भी मैच हुआ, हमारा मुझे हुआ ही है हाथ दखाई है अपना अरे बरसों से काम कर रहे हैं साब हाथ के निशान तो किसे इंगे ही मेरे हाथ भी देख लीगे साहर इनके हाथों से तो फिंगरप्रेंट मिलेंगे ही नहीं तुम तुह यहां पे नहीं हो तुमारे हाथों के लकीर तो एक तम सही सलामत है जी सर, मैंने अभी तक बॉल बनाना सीखा नहीं है तो हमने कब बोला कि तुम्हें बॉल बनाना था जीवन बहुत हुश्यार लड़का है साहब इस स्टीम कमपनी में हम दोनों के इलावा यही तो है हाथ की सिलाई में माहिर अच्छा तो जीवन जी आप और किस-किस चीज में माहिर है यह भी बता दीजी मैंने क्या पूचा सुना तुमने मारिये मत सर प्लीज मारिये मत सर मैंने सर्फ एक बॉल तयार की थी बहार के लिए जिसके लिए मुझे पीस हजार उपय मिले थे वो बॉल है वो बॉल था इस वे से ख्लाड़ी की मार्ट हो गई है मुझे कुछ नहीं मारियूं सर जो आप भी मेरे पास आया था उसके पास पहले से एक तैयार बॉल थी मुझे सर्फ उपर से सिलाई करनी थी उसने कहा था सर की काम ऐसा होना चाहिए कि वजन में और दिखने में बिलकुल तीन बॉल जैसा लगे कोने वा आदमें, नाम पता? नाम तो नहीं पता, सर्फ. पेरें तो शेकलता देगी थी नोष्की? हाँ. केज़ वनवादी वोष्का. वाँ. सर्फ, जलम्के. सर्फ. हाँ. से आप मैंने पूरा क्रिकट का किट चेक किया. किसी मैसे कोई भी एक्स्प्लूजिव के कोई ट्रेसे नहीं चेज़ी पने और नहीं किसी चीज से कोई छेढखानी की गई है। सिर्फ ये कुछ ब्राइंड्स के स्टिकर्स लगे हूँ है और परसनल ओटोग्राइब्स के हूँ है बस एक मिनट बस शहर ने जितनी भी बिल्डिंग्स को उस एक्स्पोजिव से ग्राया गया है उन सारे सेंपल्स को अच्छी तरह से चेक करने के बाद एक नाम ऐसा मिला है जिसका एक्स्पोजिव उस क्रकेट वाले बॉम के एक्स्पोजिव से मैच करता है और उसका नाम है बस SMC SMC? पक्का, अंदेध पसंट तो किसी ने उस बॉल को बॉम बनाने के लिए SMC के स्टॉक से एक्स्पोजिव के चोरी किये है पर एक काम करो, SMC के एक्स्पोजिव कंटूर्स से बात करो, पूछ उससे क्या पिसले कुछ दिनों में उसके एक्स्पोजिव के स्टॉक में से कुछ गायव हुआ है क्या है चाले नी ज्या हुआ सार्? अब मंदल अभी तक फाइल लेके क्यों नहीं आया? अब मंदल अभी तक फाइल, जल्लिए, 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 इलेके नहीं थ्यावा, अप्पत्ते पर सान्तियों पोच्छ नेत्तों, जाओ जावनवाई अब मेरी बाद घ्यान से सुनना हुआ और एक फ्रेश कंसायन में भीजने का इंतताम को लेके जी सर्, आप सही कह रहे थे हमारे स्टॉक से एक्स्प्रोशिव गाया हुआ है वाकिस सर्, हम संभाव लेंगे रोक, अट्रोक, पेपर निकाल, पेपर चेक कर इसके उतार-उतार, नीचे उतार, पेपर निकाल रशीर करें इसकी याइन प्रिए आप सक्जाओ भीज़ लेकाल वाकिस याइन बाल वाकिस मतार याइन पूलिस वाले के भेश में गहर कानों नहीं काम करता है? हाँ? ते जरा, पूली लग जाएगी, चाली जर, चाल! क्या घरता, एक्सप्लोसिफ का चुओरी करके? चूड बोले के सोचना भी मात, रंगे हाथों पकड़ा गया है तू, बता, चारता है तू इनका? सर्वो, मचवारो को फिशिंग के लिए इसकी जरुरत होती है डाइनमाइट फिशिंग? यह सर, मचवारे, डाइनमाइट, स्टिक्स, पानी में डाल देते हैं और मचलियां, मचलियां उपर आकर उनके जाल में भाच जाती है तुवारें चुराएवे एक्सप्लोजिफ्स के वज़े से हाली में गलड़की की जान गई, वालू मैं न? वो हूँ, वो बैट्समें, लेकिन सर, हमें नहीं पता था कि को इसको इसका इस्तमाल करेगा किसी की जान लेने के लिए क्या सर? ओके, ओके, बेजिये सर, क्या सर? जीवन को जिस आदमी ने बॉल वल बॉम बनाने के लिए का था, पैस्केच बनवा दिया है, सर, दीज रहे है, पैस जानता है इसको, हाँ सर, यह मोहन है, यह एक्सप्लोजी बेकर डाइनमाइट स्टिक्स बनाता है, और मच्वारों को बेज देता है, मोहन यह पास, खेल कतम, समझा, तूने मारा है अमर को है? तूने के लिए, पैसे दिये, उसी ने जिसके कहने पे, बॉल के जूरत में तूने वो बॉम बनाया था, जी वो बॉल तो कारीगर की मदस से बनाया गया था, लेकिर मैं उस बंदे को नहीं जानता जिसने मुझे बॉम्स बनाने के लिए पैसे दिये था, बॉम्स? बतलब इक से जादा बॉम्स है? जादा नहीं, तीन इंपयट बॉम। अठा बॉम्स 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 बंब से रवए उच्यागर की मिह पोला गयाथा, कि जब तो कुछन नहीं होगा, जैसे वजदन आडेगा, वो बॉम्स रौम। पट जाएगा. वह नहीं जानता है, मुझे इसारा समान एक जग पर रखने के लिए कहा गया था मैंने वहाँ पर समान दख दिया, उस दाइम के बाद वहाँ पर एक नौट से भरा हुआ बैग मिला तो उसे कॉंटाइक करता था? जी वह दरवाजे पर चिठी छोड़ कर जाता था कब मिलना है, क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है सब एक बॉम ने तो अपना काम कर दिया है, बाकी के दो का होंगे उसका ज़ब यही देगा, क्यो? मुझे ने मालूम साप, मुझे जादे कुछ नहीं जानता है अच्छा, चाल, इसको बेरो लेके चलते हैं, वहीं बताएगा, चाल साप, बाकबर, साप, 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 पांच करोड है, आधे आप ले लीजिए और मुझे जाने दीजिए प्रिश्वत देरा मुझे, नहीं, नहीं साप, एक काम का, पैसे लेके चल, बैटके आराम से बात करते हैं, साप, साप, सुनों तो साप लुख जाने तो गोली चला दूंगा तो ये बूबी ट्रैप था, जैसे बैक से ये नोट भार गिरे, बॉब ट्रिगर हो गया ये था दूसरा बॉब पिर तीसरा का है देखो, ज्यादा घबराने की कते ही जबरत नहीं पहले बॉब से बॉब बनाने वाले की धजिया उड़ गए थी और दूसरा बॉब दूसरा बॉब हमें बताएगा के अमर का मर्डर आखिर किस तरीके से हुआ था क्या दोक्तर साब ये गोल-गोल गोंगे आप बात को क्यों गुमां रहे हो सीधे सीधे बताओ ना धर इमका ऑब अब ऑसव बप कड़ो और देखो इस बैट पर ये पीछे सेंसर लगा उना है खेक हे और ये ये है देखो ये है उसका खुराफाते दिमाग का नमोना इस बॉल्फ एक या वाद करे आज इसके इंदर बॉम है और किंडर बॉम है ये बॉम मैंने बनाया इसलिए मुझे मालूम है कि इसमें कितना विसफोटक है जरोमत, बहुत ज्यादा धमाका नहीं होगा, इतना बड़ा धमाका नहीं होगा का हमारा ये सुपर मेन, हमारा ये में दया घबरा जाए, कुछ नहीं होगा अरे लेकिन धमाका तो होगा ना जानबुच के वैसी खतरनाक सिस्योशन में देया के क्यों डालने है भाई आप तुम्हें मुझपर विश्वास है बरोसा है ना मुझपर तो जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो देखो देखो ये बात पता करनी है ना के पहली बॉल को हिट करने में धमाका क्यो नहीं हुआ था तो जो मैं कह रहा हूँ वो करो बस और सुनो एक बार ध्यान से सुन लो देया को जितना तुम प्यार करते हो ना उतना ही मैं भी प्यार करता हूँ मैं दिखाते नहीं बस समझ गए अंकाज, जितनी ताकत है ना, उतनी जोर से बोलिंग करना, ठीक है? दया, पहली गेंद को जराड डिपेंसिव खेलना, कम ताकत लगाना, ठीक है? चलो, पांकाज. अंकाज, दुबारा गेंद दालो उतनी ताकत के साथ, अब दया, इस पार पूरी ताकत के साथ शौट खेलना, चक्का जाना चाहिए, राइट? बढ़िखखबगा जो कि अबढ़ेश, बंच कर देंद कर दो सकाहिए छो कि अब़े कर दो खेलना टीक है? यह प्रेशर के साथ ही जो रही नहीं है यह अगर को इस तरीके से बनाया गया था कि अगर बॉल को स्यादा प्रेशर के साथ हिट करोगे तब यह ब्लास्त हो पहली बॉल पर ब्लास्त नहीं हुआ जब उसने चौथी बॉल को प्रेशर के साथ हिट किया सिक्सर के लिए तो ब्लास्ट हो जैसे हमने दया को कहा था पहली बॉल को स्ट्रेट खेलो बॉल पर प्रेशर कम था इसलिए प्लास्ट है हुआ लेकिन जब हमने दूसरी बॉल दया को फास्ट से खेलने के लिका, दया ने जोर से हित किया प्रेशर के साथ, ब्लास्ट हो गया. समझे, एक बॉम का सारा चक्डर प्रेशर का बॉसर का. पाव सर बात तो अब भी भी वही की वही है, यह मौन भी तो किसे के इशारे पे काम कर रहा हता है, असली खुनी कौन है और कैसे पहुंचा जाया उस तक? लेकिन सर अगर विश्वास होता तो उसके खिलाब जो गवाई दे सकता तब मोहन, वो तो मर चुका है ना? अब कौन पहचानेगा उसे, कौन पहचानेगा? सर, वो हमारी टीम के किडवाग्स मिल सकते हैं, प्लीज. पंकच? यह बैट्टिसका है, यह सुरेश हमारा विकेट कीपर. सर, आपंकच? सर, अमर्गी जो गवर्फिर्णी लीना, लगता है उसका विकेट कीपर सुरेश के आज को चक्कार ज़राएज. लीना का, सुरेश के साथ? हाँ सर, यह देखे, अमर्गी बैट्ट पर जो लिखावड़ो जो वर्ड्स है, वही सेम लिखावड़ो वर्ड्स सुरेश के बैट्ट फे भी हैं. बेस्ट अव लग, माई लव, लीना हाँ. लीना को फोन लगाँ, सर. सर, फोन्तों बंदा रहा है? कोई दूसरार नंबर है? लैनला, सर. हाँ, आजी, लीना से बात्र कर सकता हूँ? हाँ, आपकोण बोड़ रहे हैं? सर, वो लैन्ड एड़ीतों खेरियों, वो कल्से घरनी आया है? सुरेश कहा रहे था है? पागल हो गयो, तुम. मेरे, मेरे अमर को मारणाना तुमने. पागल हो तुम, मेरे मरुकों माटना तुमने. अरे, शिलै, थावो! अब्यक्यों, अब्तों तुम्हें मेरना होगा? क्योंकि, अब्तों वेवे तुम्हें असलियत का पता चलिया है ना, बेभी? देखो, मेरे साथ हैसा मत करो, प्रीज मुझे जाने दो. अरे, ऐसे कैसे जाने दू? तुम बहार जाओगी, पुरस वालों को पताओगी, मेरे यहाँ पर बेवगूफ लिखा है क्या? तुम, तुम्हें मारना होगा? करसे मारों जाकू से? मेरे, प्लीज मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो, प्लीज. चील्ट किया है तुने मुझे ना, और जा अमर के पास? मैं मैं भीज देता हूं, अमर के पास. तुम, तुम, इसी ने मेरे अमर का मर्ड़ा की है, उसके बाद मुझे यहां बांज कर रख लिया इसने. तुम दोनों से का दुश्मनी है से? पहले मैं सुरेश के साथ रिलेशन्शिप में थी. पर वो बॉर्ट गुसेल था, मार पेट कर्दा था. इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया और फिर मेरी दोस्ती अमर से हुई. उसके बाद सुरेश ने धंकी दी थी उसे जान से मारने की. यह बाद तुमने अमें पहले को नहीं बताई? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, पर मेरे अमर को इस नहीं हमा रहा है. नहीं सर, मैंने नहीं मारा रहा है. मुझे तो बस एक काम सौपा गया था कि औरिजनल बॉल की जगा वह बॉम वाली बॉल रिप्लेस करनी है. और सर, उसके बदले मुझे 5 करोड रुपे मिल लेते हैं. कौन है वो जिसने तुम्हे खुन करने के लिए कहा था? पता नहीं सर, मुझे तो वह बॉल दी गई थी, जो कि मुझे सुमित को देनी थी. और वो पैसे से बढ़ावा बैग, कोई मेरे घर पर पोचागे गया अश्या बस. बैग? काया वो बैग पिखाने जाए? सर, यह तो वैसे ही बैगर जैसे मोवन के पास था? वह ऐसे बढ़ाने के लिए बोला गया था? कि जब तो उस तो वजन रहेगा, तब तो कुछ नहीं होगा. और जैसे ही वजन अटेगा, वो बम फट जाएगा. तुम्हें को फोल के नहीं देखा तुम्हें? नहीं शर. बजगे, तो उपर जाने का टिकेट कट्वा लेते हैं. मतलब? मतलब यह है कि नोटों के नीचे बैग में बॉम है, वो भी ट्रैप. जैसे ही तुम नोट बाहर निकलते, रेशर रिलीज होता और बॉम ब्लास. साथ में तुम भी. अब यह बैग ही हमें स्खोने तक पहुचाएगा. सुरेश को तो आमने किरव्तार कर लियाब, अपर ये पैपो से भरी बैग, जी स्केल ने मुख के खिलाडी ने सुरेश को दी थी. कि तुम हमारे कंजे में हैं. इस बैग में हमें फिंगर्पिंट्स मिले हैं, अब आप सब के फिंगर्पिंट्स लेने, इसे मैच करके देखेंगे, पता चल जाएगा, चलिए, चलिए याँ आप आईए, लिफ्ट हां रखेंगे, दूसरा हाथ, हम जा सकते हैं, हम जा सकते हैं, आप जा सकते हैं, लीना, जाए, आप जा सकते हैं, येश्व, आप मेरी माच सुनियों, उसक अंदर बहुम हैं, हम सब बंज रहेंगे, बॉम है, आप बंजी, बॉम से खेलना तो येडे वालों के बाए हाथ का खेल और विससे जिस बॉम की बारे में आप कर रहें हैं, उस बॉम को तो आमने कपका निकात दिया, बस, हम तो सिर्फ यह देखना चाहते थे, कि बैक के अंदर बॉम, किस ने फिट किया, और उस तो सिर्फ वही जानेगा, जिस ने एक आम किया, आपको तो पता ही था, बॉम के बारे, है ना, क्यों, बता हुआ, क्यों किया तुमने ये, है, बता हुआ जलने ही, वो, हमर, हमर को दूसरी टीम से एक बोटी राकम आपर हुए थी, तो अस मैच से पहले ही हो, मेरी टीम छोड़ की दूसरी टीम जॉइन करने वाला था, यह इंपोमेशन मुझे मिल चुकी थी, और अगर हमर तुमारी टीम छोड़ कर चला जाता तो त क्योंकि अमर को खरीदने के लिए अपने टीम में लाने के लिए तुमने बहुत पैसा खर्चा किया था, सर मेरे पास उस पैसे की बढ़पाई करने का और कोई दूसरा रस्ता नहीं था और वो था, अमर की मौत, हमरे सारे क्रिकेटर्स का इंशुरंस करवाता है, अमर का क्या है, अमर के चानेवनों की सिंपती और सपोर्ट वे तुम्हारी टीम को मिल जाता है, अमर हमारी टीम से अलग हो जाधा तो एक पल में ब्लास्टर्स 11 कमजोर पड़ जाती है, अर स्टॉक मार्गेट में शेर्स के पराइस और इन नीचे गर गए था, मेरा एक्स को पट्री पर लाने के लिए मुझे एक जीत की ज़रुवत है और मैंने सोचा यही सही तरीका है अपनी किस्मत को परसे लिखने का वाकरी तुमने एक नए सीरे से अपनी किस्मत लिख लिए है आज से तुम्हारी जिन्दरी में आएगा एक नया अंधेरा काल कोट्री का for more updates subscribe to our channel click the show links and enjoy watching the videos